नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का नॉलेज पंडित पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम पॉलिटी राजनीति शास्त्र के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पढ़ेंगे जो कि हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। चलिए हम शुरू करते हैं वीडियो। चेक करिए कितने क्वेश्चंस आपसे बन पाते हैं इस वीडियो में। सबसे पहला प्रश्न, कौन सी समिति विभिन्न विषयों पर चर्चा के लिए समय निर्धारित करती है? इनमें से कौन सी समिति विभिन्न विषयों पर चर्चा के लिए समय निर्धारित करती है? तो राइट आंसर हो जाएगा कार्य सलाहकार समिति विभिन्न विषयों पर चर्चा के लिए समय निर्धारित करती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, उपराष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? उपराष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा उपराष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु एकल संक्रमणीय पद्धति अपनाई जाती है। ऑप्शन नंबर सी यहां सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा साहित्यकार राज्यसभा का सदस्य था? इनमें से कौन सा वह साहित्यकार था जो राज्यसभा का सदस्य था? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा साहित्यकार जो थे रामधारी सिंह दिनकर जी साहित्यकार के रूप में जाने जाते हैं और राज्यसभा के सदस्य के रूप में भी जाने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संसद में स्थायी समितियों की संख्या कितनी है? भारतीय संसद में स्थायी समितियों की संख्या कितनी है? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा भारतीय संसद में 45 स्थायी समितियां हैं विभिन्न प्रकार की। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 110 भारतीय संविधान का जो है धन विधेयक की परिभाषा इसमें हमें मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा था संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था? इनमें से किस व्यक्ति ने यह बात कही थी कि संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था? तो यह राइट आंसर हो जाएगा ऑस्टिन ने यह बात कही थी कि संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, भारतीय संविधान को बनाने के लिए भारतीय संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए थे? भारतीय संविधान को बनाने के लिए भारतीय संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए थे? तो राइट आंसर हो जाएगा संविधान को बनाने के लिए लगभग 12 अधिवेशन संविधान सभा के कुल हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, राष्ट्रपति के त्यागपत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसको देता है? राष्ट्रपति के त्यागपत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसको देता है? तो राष्ट्रपति के त्यागपत्र की सूचना उपराष्ट्रपति लोकसभा के अध्यक्ष को देता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी लोकसभा अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत के सबसे लंबे समय तक राष्ट्रपति के पद पर इनमें से कौन रहे थे? भारत के सबसे लंबे राष्ट्रपति के पद पर इनमें से कौन रहे थे? तो राइट आंसर हो जाएगा सबसे लंबे राष्ट्रपति पद पर जो है कार्यकाल रहा था राजेंद्र प्रसाद जी का, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव सदैव कहां पर लाया जाता है? प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव सदैव कहां पर लाया जाता है? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव सदैव लोकसभा में लाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा का विघटन कौन कर सकता है? लोकसभा का विघटन इनमें से कौन कर सकता है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो लोकसभा का विघटन राष्ट्रपति के द्वारा किया जा सकता है। राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो अपने आचरण को लेकर प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद जो है लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होते हैं। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत के प्रधानमंत्री के लिए सेवानिवृत्ति की आयु कितनी रखी गई है? भारत के प्रधानमंत्री के लिए सेवानिवृत्ति की आयु कितनी रखी गई है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए देख लेते हैं। तो भारत के प्रधानमंत्री के लिए सेवानिवृत्ति की आयु जो है यह रखी गई है, ऑप्शन नंबर कोई भी आयु निर्धारित नहीं है। राइट आंसर हो जाएगा कोई भी आयु सेवानिवृत्ति के लिए निर्धारित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में नियुक्त प्रथम भारतीय न्यायाधीश कौन थे? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में नियुक्त प्रथम भारतीय न्यायाधीश कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में नियुक्त प्रथम भारतीय न्यायाधीश doctor Nagendra Singh ji. Right answer हो जाएगा नागेंद्र सिंह जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, निम्न में से कौन मुख्य सतर्कता आयुक्त की नियुक्ति करता है? इनमें से कौन मुख्य सतर्कता आयुक्त की नियुक्ति करता है? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा मुख्य सतर्कता आयुक्त की नियुक्ति जो है राज्यपाल करते हैं। सही उत्तर हो जाएगा राज्यपाल प्रश्न के लिए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में से झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? निम्न में से झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो चलिए देख लेते हैं। तो झंडा समिति अध्यक्ष जेबी कृपलानी जी थे। राइट आंसर हो जाएगा आचार्य जेबी कृपलानी जी झंडा समिति के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, भारत के परीक्षा एवं लेखा प्रणालियों का प्रधान कौन होता है? भारत में परीक्षा और लेखा प्रणालियों का प्रधान इनमें से कौन होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा परीक्षा और लेखा प्रणालियों का प्रधान भारत में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक होता है। राइट आंसर हो जाएगा नियंत्रक और महालेखा परीक्षक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, संविधान सभा की संघ संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था?
संविधान सभा की संघ संविधान समिति का अध्यक्ष इनमें से कौन था? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा संविधान सभा की संघ संविधान समिति का अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू जी। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए जवाहरलाल नेहरू प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से भारत का निर्वाचन आयोग किस प्रकार की संस्था है? निम्न में से भारत का निर्वाचन आयोग किस प्रकार की संस्था है? तो भारत का निर्वाचन आयोग एक संवैधानिक निकाय है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए भारत का निर्वाचन आयोग एक संवैधानिक निकाय है, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इनमें से कौन लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्र का परिसीमन करता है? लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्र का परिसीमन इनमें से कौन करता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? चलिए देख लेते हैं। तो लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्र का परिसीमन जो है परिसीमन आयोग करता है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए परिसीमन आयोग प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की आधिकारिक भाषा क्या है? भारत के सर्वोच्च न्यायालय की आधिकारिक भाषा क्या है? तो भारत के सर्वोच्च न्यायालय की आधिकारिक भाषा अंग्रेजी भाषा है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए अंग्रेजी भाषा सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से किस समिति के सदस्य राज्यसभा के नहीं लिए जाते हैं? यानी कि इनमें से वो कौन सी समिति है जिसके सदस्य राज्यसभा से नहीं लिए जाते हैं? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा समिति का नाम जो है प्राकलन समिति, इसके सदस्य जो है राज्यसभा से नहीं लिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से किस समिति का पदेन अध्यक्ष लोकसभा का अध्यक्ष होता है? इनमें से कौन सी समिति का पदेन अध्यक्ष लोकसभा का अध्यक्ष होता है? तो यह राइट आंसर हो जाएगा लोकसभा का अध्यक्ष विशेषाधिकार समिति का पदेन अध्यक्ष होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे राष्ट्रीय ध्वज के मध्य में धर्म चक्र का रंग कैसा है? एकदम इजी क्वेश्चन है। तो हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज है उसके मध्य में जो धर्म चक्र है उसका रंग गहरा नीला है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय जनता पार्टी किस राजनीतिक समूह का एक हिस्सा है? भारतीय जनता पार्टी इनमें से कौन से राजनीतिक समूह का एक हिस्सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा भारतीय जनता पार्टी जो है राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन राजनीतिक समूह का एक हिस्सा है। सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा का प्रोटेम अध्यक्ष किसके द्वारा नियुक्त होता है? लोकसभा का प्रोटेम अध्यक्ष इनमें से किसके द्वारा नियुक्त होता है? तो लोकसभा का प्रोटेम अध्यक्ष राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त होता है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरकार के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव संसद के किस सदन में लाया जाता है? सरकार के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव संसद के किस सदन में लाया जाता है?
तो सरकार के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव संसद के किसी भी सदन में लाया जा सकता है, राइट आंसर हो जाएगा। प्रथम लोकसभा चुनाव में कितने राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय दल का दर्जा प्रदान किया गया था? तो प्रथम लोकसभा चुनाव में राजनीतिक दलों की संख्या 14 थी जिनको राष्ट्रीय दल का दर्जा प्रदान किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस उच्च न्यायालय की आधिकारिकता सर्वाधिक क्षेत्रों पर है? इनमें से कौन से उच्च न्यायालय की आधिकारिकता सर्वाधिक क्षेत्रों पर है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा न्यायालय जो है गुवाहाटी न्यायालय, जिसकी आधिकारिकता सर्वाधिक क्षेत्रों पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से डाक मतदान का अन्य नाम क्या है? निम्न में से डाक मतदान का अन्य नाम क्या है? तो डाक मतदान को प्रतिपुरुष मतदान भी हम कह सकते हैं। राइट आंसर हो जाएगा डाक मतदान का अन्य नाम है प्रतिपुरुष मतदान। तो दोस्तों ये थे 30 क्वेश्चन राजनीतिक शास्त्र पॉलिटी से, जो कि gk का ही एक सेक्शन है। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलें, जिससे आपको नोटिफिकेशन वीडियोस के मिलते रहे टाइम टू टाइम। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।